हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका एक बार फिर pathshala by nitin sir के इस वीडियो लेक्चर में। जैसा हम टेंथ क्लास का चैप्टर नंबर टेंथ स्टार्ट किया था, उसका ये सेकेंड वीडियो लेक्चर है। हमने लास्ट वीडियो लेक्चर में स्टडी करी थी light के बारे में, रिफ्लेक्शन के बारे में, लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन के बारे में, और आज हम स्टडी करने वाले हैं, इसके अंदर हम स्टडी करने वाले हैं मिरर्स और टाइप्स ऑफ मिरर्स के बारे में। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो हमको इसके अंदर देखना है mirror. तो mirror क्या होता है? तो सभी जानते हैं mirror, जिसको हम दर्पण बोलते हैं। जैसे आपने mirror देखा होगा तो mirror क्या होता है, सिंपल सा plane mirror होता है, ठीक है, जिसके अंदर हम चेहरा देखते हैं, ठीक है। तो mirror क्या होता है, तो पॉलिश्ड सरफेस रहती है, जिसकी क्या रहती है, पॉलिश्ड सरफेस होती है। हमारा नॉर्मल जो ग्लास रहता है इसके आर पार आप देखते हैं तो एक तरफ हम क्या कर देते हैं, पॉलिश कर देते हैं। जैसे ये है तो इसमें हम क्या करेंगे, हम इसमें एक साइड पॉलिश कर देंगे, ठीक है। अगर ग्लास है तो ये वाला सरफेस कैसा हो जाएगा, रिफ्लेक्टेड सरफेस हो जाएगा, इससे रिफ्लेक्शन होगा और हमारा चेहरा इसके अंदर दिखाई देता है। तो पॉलिश सरफेस होता है जिससे क्या होता है, ऑलमोस्ट ऑल रे रिफ्लेक्ट, मतलब क्या होगी, जिसमें से जो रे आएगी वो ऑलमोस्ट सारी रे को क्या कर देता है, रिफ्लेक्ट कर देता है, मतलब रिफ्लेक्शन उसके अंदर 99% होता है, उसको हम mirror बोलते हैं। अब mirror क्या है, तो mirror दो टाइप के होते हैं, सिंपल सा है ना। एक्चुअल में अगर हम mirror देखेंगे तो mirror तो तीन टाइप के होंगे, बट हमको अभी टेंथ में पढ़ना है, टू टाइप mirror है। कौन कौन से, तो पहला mirror है इसके अंदर plane mirror. अब plane mirror क्या होता है, तो जो आप घर पर देखते हैं mirror, ठीक है, जैसे आपको मैं दिखाता हूँ, ये mirror है, ठीक है। तो ये सिंपल सा क्या है, plane mirror है, ठीक है। इसको अगर मैं अंदर से यहाँ से निकालूंगा ये निकल जाएगा। देखिए ये सिंपल सा ये आपको mirror दिखाई दे रहा है, ठीक है। इसने पीछे क्या कर दी हमने, कोटिंग कर दी, एक ग्लास था ये, ठीक है। तो पीछे कोटिंग कर दी हमने सिल्वर की, या कुछ टाइप का हमने कलर कर दिया। आप सस्ता लेने जाओगे तो उसमें कलर आता है, और अगर महंगा लेने जाओगे तो सिल्वर है, क्योंकि 99% क्या कर देगा, रिफ्लेक्ट कर देगा रे को। तो रिफ्लेक्ट करता है, तो ये वाला कौन सा सरफेस हो गया, रिफ्लेक्टेड सरफेस हो गया, और ये हो गया पॉलिश सरफेस। तो अगर मैं यहाँ पे बनाऊँगा जैसे ये, तो मैं रिफ्लेक्ट सरफेस इस टाइप से शो करके बताता हूँ। ये क्या हो गया, रिफ्लेक्ट, सॉरी ये क्या हो गया, पॉलिश सरफेस। हम पॉलिश सरफेस को इस टाइप से बताएंगे, पॉलिश्ड सरफेस। और ये सरफेस कैसा हो गया, तो ये हो गया रिफ्लेक्टेड सरफेस, ठीक है। तो इधर हमको क्या दिखाई देगा, हमारा चेहरा दिखाई देगा, ठीक है। तो ये क्या हो गया, हमारा plane mirror हो गया। अब plane mirror की अगर हम बात करेंगे तो क्या होगा, अगर हम इसके अंदर बात करेंगे तो जो इमेज बनेगी, इमेज हम आगे देखेंगे कि क्या होती है, तो इसमें जो इमेज बनेगी वो इमेज की प्रॉपर्टीज़ क्या रहेगी वो हमको देखना है। इमेज की प्रॉपर्टीज़ वगैरह कैसी रहेगी। तो सिंपल सा अगर plane mirror में आपने देखा होगा, आप उसके घर पे से गोदरेज या अलमीरा में लगा हुआ होता है, ठीक है, तो अलमीरा में लगा हुआ है कांच, तो आप सामने खड़े रहते तो उसके अंदर आपका क्या दिखता है, प्रतिबिंब दिखता है, मतलब आपकी इमेज दिखती है, आपके जैसा ही हूबहू अंदर भी एक व्यक्ति खड़ा हुआ दिखता है, ठीक है। तो आपने कभी गौर किया है कि उसकी प्रॉपर्टी क्या रहती है, जो अंदर रहता है वो कैसा रहता है, रियल रहता है वर्चुअल? तो वर्चुअल रहता है, वो कैसा रहता है, तो कैसा रहेगा, तो फर्स्ट हम क्या देखेंगे कि कैसा रहेगा, वर्चुअल है ना, मतलब एक्चुअल में नहीं है, वो आभासी है अंदर की और वर्चुअल है। और कैसा रहेगा, इरेक्ट, मतलब कैसा रहेगा वो भी हमको सीधा ही दिखाई देगा। जैसे अगर मैं यहाँ पे mirror बनाता हूँ, ये हो गया हमारा क्या, plane mirror, ठीक है। और इसके अंदर आप यहाँ पर ये ग्राउंड हो गया, यहाँ पे आप खड़े हो, ठीक है। तो आप जब यहाँ पे खड़े हो तो देखना, आप जब अंदर की तरफ देखते हो तो क्या होती है, एक रे इस टाइप से जाती है और ये रे कैसे निकल जाती है, सीधी निकल जाती है, ठीक है, है ना। उसके बाद में एक रे क्या होगी, यहाँ से यहाँ पे जाएगी, ठीक है। तो ये रे क्या होगी, जब इसे टकराएगी तो आपको पता है यहाँ रिफ्लेक्शन होगा, और रिफ्लेक्शन के लिए नॉर्मल से जो एंगल आई होगा, एंगल ऑफ इंसिडेंस, वो किसके इक्वल होना चाहिए, एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन के। तो रिफ्लेक्शन पे ये वापस से रे निकल जाएगी। पर ये इधर से अगर हम देखेंगे तो हमको आती हुई कहाँ से दिखाई देगी, ये इधर से, तो पीछे हम ये बना देंगे, ठीक है। तो आप देखेंगे कि आपकी इमेज यहाँ बन जाएगी, जो जो लाइन इंटरसेक्ट कर रही है। तो ये आप थे, ये क्या था हमारा ऑब्जेक्ट, मतलब आप खड़े हैं, और ये क्या है, इमेज। हाँ, सिंपल सुबह सुबह उठते हैं तो सिंपल क्या है, एक बार चेहरा अपना देख लेते हैं, बाद में क्या होता है कि हम नहा धो के भी अपना चेहरा देख लेते हैं, ठीक है, और चेहरा देख के ही निकलता है कोई भी व्यक्ति हो, ठीक है। तो ऑब्जेक्ट से इमेज बन गई, ठीक है। देखो इमेज के लिए एक रे ये जा रही है और एक रे ये जा रही है, जहाँ पे इंटरसेक्ट कर रही है वहाँ इमेज बनी। कैसी बनी, वर्चुअल, क्योंकि अंदर की ओर है। सेकेंड कैसी रहेगी ये, तो ये इरेक्ट रहेगी, मतलब सीधी रहेगी, ठीक है, उल्टी नहीं बनेगी। सेकेंड अगर हम बात करेंगे तो क्या होगा, तो सेकेंड अगर हम बात करेंगे तो जितनी डिस्टेंस mirror और ऑब्जेक्ट के बीच है उतनी ही डिस्टेंस क्या होगी, उतनी ही डिस्टेंस mirror और इमेज के बीच में रहेगी। आप जितना mirror के पास में जाएंगे, ठीक है, उतना बड़ा आपको क्या है, आप दिखते चले जाओगे, जितना पीछे जाओगे उतने छोटे आप होते चले जाओगे, मतलब जितनी हाइट है उतनी हाइट आपको अंदर दिखेगी। तो क्या दिखती है, अगर हम यहाँ पे बात करें distance between mirror mirror and object is equal to the distance between mirror and image. मतलब जो डिस्टेंस क्या होगी ऑब्जेक्ट से mirror के बीच होगी, वही डिस्टेंस क्या होगी mirror से इमेज के बीच की होगी, ठीक है, सेम डिस्टेंस होगी इसमें plane mirror के अंदर। अगर थर्ड चीज़ हम यहाँ पे देखते हैं तो हम जब mirror के अंदर देखते हैं तो हमको लेटरी इमेज दिखाई देती है। मतलब आप समझना, अगर हम बात करेंगे, देखो यहाँ पे अगर जब हम अपने आप को खुद को किसमें, कांच में देखते हैं तो क्या होता है, ग्लास के अंदर देखें तो क्या होता, मतलब mirror के अंदर देखते हैं तो क्या होता है, अगर हम हमारा राइट हैंड उठाते हैं तो उसके अंदर जो आदमी खड़ा हुआ होता है, मतलब जो हम खड़े होते हैं वो लेफ्ट हैंड उठा रहा होता है, अगर हम उसके हिसाब से देखें तो, ठीक है। अगर आप कोई, जैसे आपने कभी देखा होगा कि एम्बुलेंस के पीछे क्या लिखा रहता है, एम्बुलेंस उल्टे अक्षर में लिखा रहता है, क्यों? क्योंकि उसका लेटरली क्या बने, इमेज बने, किसके अंदर, mirror के अंदर, जो गाड़ी चला रहा है उसके mirror में, ठीक है। तो पीछे से एम्बुलेंस आ रही है तो एम्बुलेंस पीछे उसमें उल्टा लिखा रहेगा, लेकिन इसके कांच में कैसा दिखेगा, जो आगे गाड़ी चला रहा है उसके कांच में वो दिखेगा सीधा, क्योंकि वो चेंज हो जाता है। ऐसे एल आपने ऐसे बनाते पर mirror में देखेंगे तो ऐसा दिखेगा, जैसे एम तो एम तो वैसा ही दिखेगा, ठीक है। अगर हम बात करते हैं किसकी, हम बात करते हैं इसके अंदर बी की, तो mirror में कैसा दिखेगा, ये इस टाइप से दिखेगा। क्लियर है, इस साइड का इस साइड, इस साइड का इस साइड हो जाता है। और अगर हम प्रॉपर्टीज की बात करते हैं तो इसकी और प्रॉपर्टीज़ वगैरह क्या हो जाती है हमारी, तो प्रॉपर्टीज़ इसकी हो जाती है, ये क्या देता है, ये जो इमेज बनती है, जो हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट होता है हाइट ऑफ इमेज, वो क्या रहती है इसके अंदर सेम। हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट हमेशा क्या रहेगी, इक्वल होगी हाइट ऑफ इमेज की। जैसा मैंने बताया ना, जितना आप पास में जाएंगे उतना ज़्यादा आप बड़े दिखते हो, उतने ही दिखते, ठीक है। बाकी आप जैसे दूर जाएंगे तो उतने ही छोटे होते चले जाते हैं, ठीक है। तो ये क्या होगा आपका height of object height of image के इक्वल हो जाएगी। तो ये प्रॉपर्टी है जो इमेज फॉर्म करता है क्या, plane mirror उसकी, ठीक है। तो mirror आपको समझ में आया, पॉलिश सरफेस होता है, ऑलमोस्ट सारी रे को रिफ्लेक्ट करता है। उसके बाद plane mirror होता है, तो plane mirror में क्या है, जो mirror होता है वो कहता रहता है, वो स्मूथ रहता है, प्लेन रहता है, ठीक है। और जो इमेज बनती है तो उसकी तीन चार अपन ने प्रॉपर्टीज़ वगैरह देखी। सिंपल सा इसके बाद में अगर हम देखेंगे आगे तो इसके यूजेस, तो अगर मैं यूजेस की बात करूं तो कहाँ कहाँ ये यूज़ होता है, तो सिंपल सा आपका जो घर में mirror होता है वो बनाने के लिए यूज़ होता है, plane mirror के लिए जिसके अंदर आप चेहरा देखते हैं। सेकेंड अगर हम देखें तो कहाँ पे यूज़ होता है ये, ये होता है कैलिडोस्कोप में। कैलिडोस्कोप मतलब समझते हो आप, जैसे आपने कभी देखा होगा बचपन में आप लोगों ने तो क्या देखा होगा, लेकिन पहले क्या होता था, एक इस टाइप से बक्सा रहता था, उसके अंदर इसे ग्लास लगे रहते थे, ठीक है। जैसे ये वाला क्या हो गया, ये बक्सा हो गया, इसके अंदर क्या है, यहाँ पे ग्लास, यहाँ पे ग्लास, यहाँ पे ग्लास, यहाँ पे ग्लास, पीछे ग्लास, और यहाँ पे भी ग्लास लगा रहता था, और सबका रिफ्लेक्टिंग सरफेस इनसाइड होता है, मतलब अंदर की ओर, और यहाँ होल करके देखते थे और अंदर कोई भी चीज़ हम रख देते थे तो बहुत ही सुंदर दृश्य यहाँ पे दिखाई देता था। क्लियर है। थर्ड अगर हम बात करेंगे तो थर्ड इसका यूज़ कहाँ पे होता है, तो वो होता है अपना इसके अंदर पेरिस्कोप में। अब पेरिस्कोप क्या है, आपने कभी सबमरीन कभी देखा हो या इमेज वगैरह मतलब देखी हो या वीडियोस वगैरह देखे हो, जो पनडुब्बी रहती है सबमरीन जो पानी के अंदर चलती है, तो उसमें से बाहर देखने के लिए क्या यूज़ करते हैं, तो सिंपल सा कुछ इस टाइप का मैकेनिज्म होता है, ये इस टाइप का। तो यहाँ जो आदमी है वो यहाँ से देखेगा, ठीक है। तो होता क्या है, यहाँ एक ग्लास लगा रहता है, यहाँ एक ग्लास लगा रहता है, तो अगर यहाँ पे कोई आदमी खड़ा है तो वो क्या है, उसकी इमेज यहाँ बनेगी और रिफ्लेक्ट होके यहाँ आएगा और रिफ्लेक्ट होके यहाँ पे इसको दिखाई दे जाएगा। तो इसको पेरिस्कोप बोलते हैं। इसे पनडुब्बी है पानी के अंदर, ठीक है, तो ये पानी के बाहर निकाल के अपन देख सकते हैं। क्लियर। तो इसके यूजेस भी समझ में आ गए, ठीक है। अलग अलग जगह क्या होता है इसके यूजेस वगैरह है ना, हमारे नॉर्मल ग्लास वगैरह mirror वगैरह में भी होता है। अब अगर इसके बाद हम बात करेंगे तो सेकेंड यहाँ पर कौन सा हो गया, सेकेंड mirror कौन सा हो जाएगा यहाँ पर, तो वो हो जाएगा हमारा स्फेरिकल mirror. सेकेंड क्या है?